शहर के शिंदेज एज्युकेशन गॅलरी के बारहवीं के छात्रों का परीक्षा फल शत प्रतिशत रहा। हर साल की तरह इस साल भी शिंदेज एज्युकेशन गॅलरी के छात्रों ने अव्वल वाली परंपरा कायम रखा। इसी के मौके पर सेलिब्रेट करने हेतु शिंदेज एज्युकेशन गॅलरी द्वारा ग्रेट ग्रँड फेअरवेल पार्टी 2022 का शानदार आयोजन किया गया था। इस कार्यक्रम में अतिथि के तौर पर पूर्व महापौर दयाशंकर तिवारी, सामाजिक कार्यकर्ता श्रीकांत आगलावे, एनसीपी के नेता सलील देशमुख खास तौर पर मौजूद थे।
शहर के महल स्थित शिंदेज एज्युकेशन गैलरी बीते 16 सालों से छात्रों की अच्छी शिक्षा के लिए कार्यरत है। इसकी तीन ब्रांच शहर में है, जिसके जरिए छात्र अपनी शिक्षा प्राप्त करते हैं। इस एजुकेशन गैलरी के शिक्षक हमेशा ही छात्रों के अच्छे भविष्य के लिए प्रयासरत है और जिसका परिणाम भी बारहवीं परीक्षा के नतीजे घोषित होने पर दिखाई दे रहे हैं। ऐसा शिंदेज एज्युकेशन गैलरी की डायरेक्टर डॉक्टर माधुरी शिंदे द्वारा कहा गया है।
अ, मी डॉक्टर माधुरी शिंदे, शिंदेज एज्युकेशन गॅ गॅलरीच्या डायरेक्टर. ॲक्च्युली शिंदेज एज्युकेशन गॅलरी आमचं हे सोळा वर्षापासनं इन्स्टिट्यूट इथे सुरू आहे आणि nagpurला तीन ब्रांचेस आहेत. I I T, J E आणि नीट हे वर्ग आम्ही चालवतो आणि फाउंडेशन कोर्सेस इथे होतात. एट टू ट्वेल्थपर्यंतचे क्लासेस रनआउट होतात आहे. आणि रिझल्ट म्हणजे एक बेस्ट रिझल्ट प्रोव्हाइड आपण करत असतो विद्यार्थ्यांसाठी आणि विद्यार्थ्यांच्या एका चांगल्या भविष्यासाठी सुद्धा सतत प्रयत्नरत प्रयत्न प्रयत्नांची पराकाष्ठा करणारं एकमेव कोचिंग म्हणून आपल्या शिंदेज एज्युकेशन गॅलरीची ख्याती आहे.
इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथियों द्वारा उपस्थित छात्रों को भावी भविष्य के लिए खास मार्गदर्शन किया गया, जिसमें पूर्व महापौर दयाशंकर तिवारी बोले कि छात्रों ने हमेशा ही अपना सामाजिक दायित्व याद रखते हुए समाज में आगे बढ़ना चाहिए। तो वहीं एनसीपी नेता सलील देशमुख ने छात्रों को आगे के भविष्य के लिए शुभेच्छा देते हुए कहा कि ये बच्चे अच्छी शिक्षा प्राप्त कर nagpur सहित पूरे देश का नाम रोशन करें।
शिंदे एज्युकेशन गैलरी के माध्यम से जिन बच्चों ने उच्चांक हासिल किया, आज उनका सत्कार किया गया। मैं इन सभी बच्चों को उज्जवल भविष्य की कामना, शुभकामना देता हूं और शिंदे एज्युकेशन गैलरी का भी अभिनंदन करता हूं कि उनके व्यक्तिगत प्रयासों के माध्यम से बच्चों पर व्यक्तिगत ध्यान देने के कारण ही बच्चे उच्चांक हासिल कर सके हैं। इसी प्रकार का उपक्रम वे आगे भी जारी रखें और समाज में उच्च शिक्षित बच्चे तैयार करने में मदद करें, यही हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ।
आज बहुत आनंद की बात है कि शिंदे एज्युकेशन गैलरी के माध्यम से जो टॉपर्स हैं उनका सम्मान किया जा रहा है, उनका सत्कार किया जा रहा है और आज ये दिन एक विद्यार्थी के जीवन में बहुत महत्वपूर्ण रखता है। और मैं nagpur में शिंदे गैलरी एजुकेशन के माध्यम से जो ये बच्चों को कोचिंग दे रहे हैं उनको अभिनंदन करता हूँ कि आने वाले दिनों में भी, भी हमारे यहाँ की जो पीढ़ी है उसे और वो डेवलप करे और उनको अपग्रेड करे और आने वाले दिनों में यही बच्चे हमारे nagpur के नहीं देश के भविष्य बने और nagpur का और देश का नाम बड़ा करे।
त्याबद्दल त्यांची स्वतःची मेहनत प्लस शिक्षकांचं प्रॉपर मार्गदर्शन. जर विद्यार्थ्याला प्रॉपर मार्गदर्शन नसेल तर विद्यार्थी रस्ता भटकतो, परंतु तो रस्ता न भटकता त्यांनी योग्य मार्गाने चालावं एवढंच इन्स्टिट्यूटचे प्रयत्न पोरांसाठी असतात. आणि म्हणूनच यशाचं श्रेय जर द्यायचं झालं तर शिक्षकांनी केलेली मेहनत ही सगळ्यात महत्त्वाची आहे आणि विद्यार्थ्यांचा वाटासुद्धा यात सिंहाचा वाटा आहे असं मी म्हणेन. मॅम, हा प्रोग्राम आज जो आम्ही आयोजित केलेला आहे तर दयाशंकर तिवारीसारखे गेस्ट आम्हाला इथे लाभलेले, त्यांनी पोरांनाही अतिशय चांगलं असं मार्गदर्शन केलेलं आणि म्हणजे एक स्वप्न होतं की मेहर आपल्या प्रोग्रामला आले पाहिजेत म्हणून, आणि ते ड्रीम आज फुलफिल झालं.
इस कार्यक्रम के दौरान शिंदेज एज्युकेशन गॅलरी द्वारा 90 प्रतिशत से ज्यादा अंक प्राप्त करने वाले छात्रों को सम्मान चिन्ह देकर सत्कार किया गया। कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ क्षितिजा देशमुख, INBCN NEWS, nagpur.